Hello, good morning all of you. कैसे आप सभी बेटा? एकदम से अच्छे? वेरी गुड। मैं विवेक शर्मा आप सभी का एक बार फिर से अनलॉक द साइंस चैनल पर आप सभी का वेलकम करता हूं। बेटा इस चैनल की सबसे अच्छी बात यह है कि इसने नाइन्थ और टेंथ के जो सीबीएसई या दूसरे बोर्ड जो थे उसका बहुत अच्छा पैटर्न हमने ढूंढ के निकाला। हमने एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चनों को भी सॉल्व किया। आज से हम बेटा एक नया इसमें इन्वेंट करने जा रहे हैं, मतलब नई चीज़ ऐड करेंगे हम अपने चैनल में, और वो होगा अपना प्लस वन का फिजिक्स का सिलेबस। तो बेटा ये कोशिश आपके लिए ही की जा रही है कि ज़्यादा से ज़्यादा बेहतर कॉन्सेप्ट आपको दिए जाएं। तो बेटा जिस तरह से आपने अनलॉक द साइंस चैनल में पहले मेरा साथ दिया, एक बार फिर से आप मुझे फिर से सहयोग करें, मुझे मोटिवेट करें, पढ़ाने के तरीके आप बता सकते हैं बेटा। तो स्टार्ट करते हैं आज हम। आज हम एक इंट्रोडक्शन जो पार्ट है, जो आपके प्लस वन का पहला चैप्टर है, इंट्रोडक्शन जिसका नाम है, वहाँ से हम स्टार्ट करेंगे। तो बेटा आज का जो अपना टॉपिक है, क्लास तो होगी कौन सी, आप प्लस वन, ठीक है बेटा। सब्जेक्ट आपके लिए क्या रहेगा, सिंपल सा रहेगा सर, फिजिक्स। बेटा अक्सर टीचर जो है या दूसरे जो चैनल है वो अक्सर पहला इंट्रोडक्शन पार्ट जो है इम्पोर्टेंट समझ के नहीं पढ़ा पाते कि ज़्यादा से ज़्यादा इसमें आता ही क्या होगा, स्कोप ही तो है फिजिक्स के, कहाँ कहाँ ये काम करती है। कोई भी साइंस का मीनिंग नहीं समझाता, कोई भी फिजिक्स का मतलब नहीं समझाता, क्या फिजिक्स ने हमारे लिए लॉ दिए, क्या क्या टेक्नोलॉजी है, उनके वर्किंग प्रिंसिपल क्या है। ये बेटा आपका जो चैप्टर नंबर फर्स्ट है और उस चैप्टर का नाम है बेटा इंट्रोडक्शन। और ये अक्सर चीज़ें हम मिस कर जाते हैं, लेकिन बेटा आपको पता होना चाहिए कि जब आप फिजिक्स पढ़ने जा रहे हैं तो सबसे पहले आपकी मॉरल ड्यूटी यही बनती है कि हम फिजिक्स के साइंस के टर्म को समझें। आज तक आपने बेसिक टेंथ तक पढ़ी है साइंस, लेकिन आप में से जितने भी बच्चे जिन्होंने भी प्लस वन में नॉन मेडिकल या मेडिकल लिया है बेटा, उसको फिजिक्स या साइंस टर्म पता है, लेकिन उसका जो मीनिंग है वो अक्सर हमें नहीं पता होता। अगर देखा जाए ना तो जनरली ये टीचर को भी नहीं पता होता। तो बेटा हम ऐसी गलती नहीं करेंगे। अपना जो मेन मोटो होगा वो क्या होगा, सिंपल, बिल्कुल बारीक से पढ़ेंगे क्योंकि अपने पास टाइम है। प्लस वन जो क्लास है बेटा वो आपकी परफॉर्मेंस देने की क्लास नहीं है, ये आपका लर्निंग पीरियड है। आप जितने से ज़्यादा अच्छे से सीख सकते हैं बेटा वो मायने रखेगा।
प्लस वन जब भी आप पढ़ते हैं बेटा, हमेशा कॉन्सेप्ट पे ध्यान देते हैं, न्यूमेरिकल आप भूल जाते हैं, लेकिन आपको न्यूमेरिकल पोर्शन को सोल्व करने की बेटा आपको एक हैबिट बनानी होगी। एक आप उसमें आएंगे ना, डेली रूटीन में जब चीज़ों को करने लगेंगे बेटा, तब आप एक्चुअल में फिजिक्स को जान पाएंगे। लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी बेटा कि जो फिजिक्स वर्ड है इसको हम साइंस का क्या बोलते हैं, किंग बोलते हैं। ये बात आप हमेशा ध्यान रखें। Who is the या which subject is the king of science? Physics is also known as king of science. और बेटा जो मैथमेटिक्स है उसको हम क्या बोलते हैं, क्वीन। ठीक है, किंग किसको बोलेंगे, फिजिक्स को, और मैथमेटिक्स को आप क्या बोलते हैं, क्वीन। ये बात आप ध्यान रखिएगा। तो बेटा तमाम बातें हैं, हम अभी से ही स्टार्ट करने वाले हैं। तो पहले हम बात स्टार्ट करते हैं साइंस के, क्योंकि ये जो फिजिक्स ब्रांच है ये आपके कौन से से आई है, साइंस से आई है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, क्या है इसका मीनिंग। बेटा आप जानते ही हैं कि इंडिया के अंदर बहुत सारी लैंग्वेजेस हैं, बहुत सारी बोलियां हैं। ऐसे अगर बात करें पूरे वर्ल्ड की तो जैसे आपकी लैटिन है, ग्रीक है, जर्मन है, है ना, इटालियन है, बहुत सारी लैंग्वेज है। तो बेटा एक पहले एक वर्ड था लैटिन वर्ड, यानी कि लैटिन लैंग्वेज से लिया गया था, और लैटिन वर्ड जिसका नाम होता था, आप कहेंगे सर साइंटिया। ध्यान रखिएगा, सबसे पहले बेटा एक लैटिन वर्ड जिसका नाम है साइंटिया, वो एक मीनिंग देता था और उस मीनिंग का मतलब होता था बेटा टू नो, मतलब आप किसी चीज़ को क्या करते हैं, जानते हैं। ये साइंस कहाँ से आया है बेटा वर्ड? तो एक लैटिन वर्ड साइंटिया। तो science is derived from Latin word that is scientia, and what is the meaning of scientia? आप कहेंगे सर टू नो। ओके बेटा, हम जानते हैं कि अपने इंडिया के अंदर एक लैंग्वेज जिसका नाम है संस्कृत, इसको हम बोलते हैं कि सभी लैंग्वेज जो है या जितने भी वर्ड है उन सबको किसने जनरेट किया है, संस्कृत। तो बेटा एक संस्कृत वर्ड था और उस संस्कृत वर्ड का नाम था बेटा, आप कहेंगे सर विजनन। ध्यान से देखिएगा, एक संस्कृत में वर्ड होता था बेटा विजनन। ऐसे ही बेटा अगर आपसे कहा जाए कि अरेबिक एक लैंग्वेज है दूसरी बेटा और उसका नाम है अरेबिक, तो एक अरेबिक लैंग्वेज में भी एक वर्ड होता था बेटा, उसका नाम था इलम। और इन दोनों का बेटा सेम मीनिंग था, और सेम मीनिंग का मतलब सिंपल क्या था, आप कहेंगे सर इसका सिंपल मीनिंग था नॉलेज।
साइंस कहाँ से आया? The Latin word scientia, which is the meaning of scientia? To know, किसी चीज को जानना। Sanskrit word विजनन and the Arabic word इलम हैज the same meaning, दोनों का सेम मीनिंग था बेटा, और वो मीनिंग क्या था? Knowledge. So what is the science? आप कहेंगे sir science gives study about, science gives study about किसके बारे में बेटा? आप कहेंगे सर अबाउट नॉलेज और टू नो। किसको जानने में मदद करती थी बेटा? आप कहेंगे सर ह्यूमन एक्टिविटी। आप हमेशा ध्यान रखेंगे बेटा, यहाँ से ही वर्ड निकलेगा कि आप जो भी ह्यूमन एक्टिविटी या जो भी वो वर्कआउट करता था उस वर्कआउट के बारे में जानना या उसके बारे में क्या जानने योग्य है उस चीज़ों का पता लगाना, ये ही हमें स्टडी कौन देती है? साइंस देती है। और साइंस वर्ड कहाँ से आया था? एक लैटिन वर्ड होता था जिसका नाम था साइंटिया, और साइंटिया का मीनिंग होता था बेटा टू नो, किसी चीज़ को जानना। ऐसे ही संस्कृत वर्ड है, ऐसे ही अरेबिक वर्ड है बेटा विजनर और इलम, उन दोनों का भी सेम मीनिंग था नॉलेज। तो इसका मतलब आप जो भी एक्टिविटी होते हुए देखते हैं या खुद करते हैं उस एक्टिविटी के बारे में जानना ही वो ही हमारी क्या है बेटा, साइंस है। So you can define science give study about knowledge और to know about human activity. Okay, तो बेटा ये आप थोड़ी सी बात यहाँ से समझे। अगर आपको इतना पता लगा है तो आगे चलते हैं बेटा और डिवाइड करेंगे हम। आया समझ में? तो बेटा एक बार आप वीडियो को रोक करके यहाँ तक का एक बार स्क्रीनशॉट ले ले या चीज़ों को नोट कर ले। हमें सिर्फ साइंस के बारे में एक जर्नल बातें पता होनी चाहिए ताकि कल को कोई हमसे पूछता है ता या हम किसी को बता सके। कुछ ऐसी चीज़ें आप यहाँ से सीखेंगे बेटा जो दूसरे बच्चों को नहीं पता होगी और आप पता कर देंगे, लेकिन ऐसी कोई चीज़ नहीं होगी जो आपको ना पता हो और उनको पता हो। आपको उससे बढ़िया ही यहाँ पे मैटर प्रोवाइड करेंगे हम। तो बेटा साइंस क्या है? एक लैटिन वर्ड था सर साइंटिया, और उसका मीनिंग होता था टू नो। संस्कृत वर्ड है बेटा विजनन, और अरेबिक वर्ड था इलम, और उसका मीनिंग था नॉलेज। ऐसे ही ये हमें क्या देता था? स्टडी अबाउट नॉलेज और क्या कहेंगे sir, to know human activity. चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं थोड़ा सा। आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, बस इसका मीनिंग समझना है, एक Introduction पार्ट है, हम इसी को फोकस आउट करेंगे।
इसी तरह से बेटा <clears throat> science को ना दो पार्ट में हमने डिवाइड किया। एक तो आपकी होती थी बेटा जिसका नाम था physical science, first one is physical science, और बेटा दूसरी जो थी उसको हम बोलते थे biological science. First one is physical science, second is biological science. So what is the meaning of physical science and what is the meaning of biological science? You can say that physical science is the science which describes about non-living things, about non-living things. बेटा एक ऐसी साइंस जो किसके बारे में स्टडी कराए हमें, आप कहेंगे सर नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में। वो साइंस को हमने क्या बोला, फिजिकल साइंस। और बेटा what is the meaning of biological science, आप कहेंगे sir it gives study about living things, यानी कि लिविंग थिंग्स के बारे में जब हम जानते हैं तो बेटा उसको हम बायोलॉजिकल साइंस बोल देते हैं। नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में जब आप पढ़ते हैं तो बेटा हम उसको फिजिकल साइंस बोल देते हैं। सो साइंस ऐसी कौन-कौन सी है जो नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में बताए या लिविंग थिंग्स के बारे में बताए? तो बेटा आप कह सकते हैं सर फिजिकल साइंस के क्या-क्या एग्जाम्पल है, तो बेटा यहीं से हम एक वर्ड इन्वेंट कर रहे हैं, that is the physics. So physics is the physical science which gives about study non-living things, such as beta second subject is chemistry. So chemistry is also physical science which gives study about non-living things. ऐसे बेटा आप बोलते हैं एस्ट्रोलॉजी, है ना, ऐसे बेटा हम क्या बोलते हैं एस्ट्रोनॉमी, नोमी। तो बेटा ये ऐसी ब्रांचेज है जो हमेशा नॉन लिविंग थिंग, जैसे स्टोन हो गया, कोई ऑब्जेक्ट हो गया बेटा, वुड हो गया, प्लास्टिक हो गया, इन सब के बारे में स्टडी, सैटेलाइट हो गई, प्लेनेट हो गया, है ना, ये सारी नॉन लिविंग थिंग्स है। यहाँ तक कि अपना जो सन है वो भी क्या है, नॉन लिविंग ही है। बायोलॉजिकल साइंस में क्या आता है बेटा, study about living things. So what are the biological science? तो सर सम एग्जाम्पल्स are बेटा, first one you know about botany. आपने ये नाम सुना है बोटनी। तो बोटनी एक बायोलॉजिकल साइंस है जिसमें हम प्लांट के बारे में स्टडी करते हैं। बेटा सेकंड नाम आता है इसमें जिसका नाम है जूलॉजी, और जूलॉजी में हम प्लांट को छोड़कर जो एनिमल्स है या ह्यूमन बींग्स है उसकी स्टडी हम किस में करते हैं, zoology. And the botany and zoology both are combined then biology is formed. तो बायोलॉजी में हम प्लांट और एनिमल दोनों का करते हैं, लेकिन अगर आपको सेपरेट प्लांट का और सेपरेट एनिमल का करना हो तो बॉटनी में हम क्या पढ़ेंगे, ओनली फॉर प्लांट्स, और बेटा जूलॉजी में animals as well as human beings. एक होता है बेटा जिसका नाम आपने सुना होगा ऑर्निथोलॉजी।
और ऑर्निथोलॉजी में आता है बेटा जिसमें हम प्लांट के सॉरी जो अपने बर्ड्स वगैरह होते हैं ना, जितने भी बर्ड क्लास है उन बर्ड्स के बारे में स्टडी को क्या बोलते हैं हम, ऑर्निथोलॉजी। अगर बेटा आपसे कहे ज्योग्राफी क्या है, तो ज्योग्राफी साइंस ही है, लेकिन बेटा कैसी है वो, फिजिकल साइंस। ज्योग्राफी के अंदर हम बेटा जैसे पर्वत है, पहाड़ है, या इंडिया की भौगोलिक जो स्ट्रक्चर है उसके बारे में पढ़ते हैं, किसी चोटी के बारे में, किसी पहाड़, पर्वत, नदी, झील, झरने, इस तरह से हम पढ़ते हैं, तो जूलॉजी हो गया। ऐसे बेटा <clears throat> ज्योग्राफी हो गया, तो जूलॉजी हो गया, ज्योग्राफी हो गया, फिजिक्स हो गया, केमिस्ट्री हो गया, एस्ट्रोलॉजी या astronomy, these are the physical science which gives study about non living things. And बेटा biological science gives study about living things. What are the example of biological science? That is the botany, zoology, ornithology and etcetera. तो बेटा बहुत सारी है जिसमें हम लिविंग थिंग्स के बारे में पढ़ते हैं। साइटोलॉजी आता है सेल्स के बारे में, हिस्टोलॉजी आता है टिश्यू के बारे में। तो बेटा these are the biological science and physical science में physics, chemistry, astrology, astronomy, geology and geography. I hope आप समझ रहे हैं। पहले हमने सिंपल क्या पढ़ा, साइंस क्या है। साइंस एक लैटिन वर्ड था साइंटिया, उसका मीनिंग होता था टू नो, जानना। बेटा संस्कृत और अरेबिक में दो वर्ड थे, संस्कृत में था विजनन और अरेबिक में था इलम। उन दोनों के सेम मीनिंग होते थे नॉलेज। तो जो भी ह्यूमन एक्टिविटी है उसके बारे में जानकारी लेना या उसके बारे में जान लेना ही क्या है, साइंस है। फिर हमने साइंस को क्या किया बेटा, दो पार्ट में डिवाइड किया है, फिजिकल साइंस और बायोलॉजिकल। फिजिकल में क्या आती है सारी नॉन लिविंग थिंग्स। एग्जाम्पल कौन कौन से हैं बेटा इसके, ये रहे। बायोलॉजिकल में क्या आता है, लिविंग थिंग्स, उसके एग्जाम्पल ये रहे। तो प्लीज़ बेटा आप इसको नोट कर ले या एक स्क्रीनशॉट ले ले, जैसा भी आपको अच्छा लगे आप करते जाइए। बेटा ज़्यादा बर्डन लेकर नहीं पढ़ना है, ज़्यादा मतलब ऐसा नहीं है कि भाई हो, आपको डेली लाइफ में जितनी भी चीज़ें मिलती है उस हिसाब से चीज़ों को सीखना है, एक्सपीरियंस करना है, खुद भी करके देखना है, होते हुए चीज़ों को देखेंगे तो बेटा बहुत ही आसान लगने लगेगी फिजिक्स। लेकिन अगर आप एक भी चीज़ें मिस करते हुए चलते हैं बेटा तो फिर याद रहने वाली चीज़ें कम हो जाएगी और बर्डन और टेंशन देने वाली चीज़ें बढ़ जाएगी। सो हमें क्या करना है, उस चीज़ से अवॉइड रहना है। बेटा पढ़ते रहो, कोरोना है, थोड़ा सा सावधानी रखे बेटा, मास्क वगैरह ज़रूर पहनना है आपको, है ना। इस वक्त सरकार को जो है ज़रूरत है सावधानी की, हम चाहते हैं उनका सहयोग करें, तो बेटा वो चीज़ भी चलते रहना चाहिए। किसी से विरोध, हाँ विरोध से याद आया, फिजिक्स से आपको दुश्मनी की तरह इसको दुश्मन मान के नहीं पढ़ना है कि इससे बदला लेना है, नहीं नहीं बेटा, इसको तो फ्रेंड मानो। अगर आज ये फिजिक्स नहीं होती ना तो हम इतनी सारी चीज़ों को जान ही नहीं पाते।
इस बात को बताया था आइंस्टीन ने। अभी इसके बाद यही बात पढ़ेंगे, तो I hope ये बेटा समझ में आया होगा आपको। चलिए, <clears throat> फिजिक्स को तो कभी दुश्मन मानो ही मत बेटा, किसी भी सब्जेक्ट को दुश्मन मत मानो, क्योंकि एक बार अगर आपका किसी के लिए एटीट्यूड या हम देखें कि वो उस तरह का बन जाएगा तो वो हमें अक्सर उसी फॉर्म में नज़र आएगा। तो उस चीज़ को अवॉइड करते हुए आपको हर एक चीज़ को अपना फ्रेंड है ना, तो फिजिक्स को फ्रेंड मानोगे तो ये आपकी स्टडी में हेल्प करेगा, और अगर इसको दुश्मन मानोगे तो ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट निकल के आएँगे कि मुश्किल हो जाएगा पढ़ना। ठीक है, चलिए आगे पढ़ते <clears throat> अभी हम बात कर रहे थे अल्बर्ट आइंस्टीन की। चलिए, बहुत अच्छा साइंटिस्ट था बेटा ये अल्बर्ट आइंस्टीन। बेटा हमें किस नहीं करना, हमें तो सिर्फ इसके जो इन्होंने बातें बोली वो ही पढ़ रहे हैं, और अगर इसमें हम ज़्यादा सोचे समझे नहीं, बस इनकी बातों को एक बार याद कर ले कि इन लोगों का क्या कहना था। इस Introduction में यही है, अक्सर टीचर नहीं पढ़ाते हैं लेकिन आपको पढ़ाया जा रहा है तो थोड़ा सा एडवांटेज लीजिए इसका। अल्बर्ट आइंस्टीन कहता है कि ये जो फिजिक्स है ना, या मैं अगर आपसे कहूँ कि हाँ साइंस के बारे में कि साइंस क्या है, तो साइंस के बारे में वो कहता है कि it is not the collection of theories, properties या लॉ, है ना, या एनी एक्टिविटी। बेटा ऑब्जर्वेशंस, कैलकुलेशंस, एक्टिविटी, लॉज, इन सब का कलेक्शन नहीं है science according to Albert Einstein. तो क्या कहा बेटा, अकॉर्डिंग टू हिम, तो आप कहेंगे sir it is not collection of, collection of क्या बेटा, सिंपल सा है, theories, okay, experiments, laws, properties, observations, जो भी आप देखते हैं बेटा ऑब्जर्वेशंस, या हम कह दें कैलकुलेशंस, या बेटा आप कह दें सिंपल <clears throat> results etcetera. Albert Einstein कहता है कि साइंस जो है वो क्या नहीं है बेटा, it is not collection of theories, experiment, laws, properties, observations, calculations and result. Physics science का मतलब ये नहीं है बेटा कि ये इन सभी का एक मतलब कलेक्शन है, ये कहना था किसका, अल्बर्ट आइंस्टीन। लेकिन वो क्या कहता है कि ये तो है ही नहीं, बल्कि क्या है, आप कहेंगे sir it is collection of, क्या है तो फिर ये आप कहेंगे सर ह्यूमन एक्टिविटी। ये बात आप ध्यान रखेंगे बेटा, बहुत अच्छी लाइन बोली उसने कि ह्यूमन एक्टिविटीज जो भी हैं बेटा उन सभी का कलेक्शन होता है। अब ह्यूमन एक्टिविटी ये सारी चीजें तो कर नहीं सकता ना, इसके अलावा इसके जो ब्रॉड रेंज है, एक्सटेंड रेंज ऑफ एरिया है साइंस का, उसका कलेक्शन या उसकी एक्टिविटी का ही एक क्या है बेटा, आप कहेंगे एक टेबल है और उसी का नाम है साइंस। तो व्हाट इज द साइंस? तो सिंपल सा नाम है बेटा, अल्बर्ट आइंस्टीन को याद रखिएगा। It is not the collection of all these things but it is the collection of human activity. आदमी जो कुछ भी परफॉर्म करेगा, जो कुछ भी एक्टिविटी करना चाहता है, उन सारी बातों का ही क्या होगा, ये कलेक्शन होगा। एक पार्टिकुलर थ्योरी नहीं हो सकती, एक पार्टिकुलर एक्सपेरिमेंट नहीं हो सकता, सिंगल लॉ नहीं हो सकता, सिंगल प्रॉपर्टी, सिंगल ऑब्जर्वेशन नहीं हो सकता। जैसे जैसे ह्यूमन एक्टिविटी करता रहेगा, डिफरेंट टाइप ऑफ एक्टिविटी होगी, लॉज होंगे, ऑब्जर्वेशंस होंगे, कैलकुलेशन होगा, उसका कलेक्शन है हमारी साइंस। और बेटा <clears throat> ये तो महान था ही। अब इसके बाद कुछ ऐसे साइंटिस्ट आए जिन्होंने अपने हिसाब से साइंस को डिफाइन किया। तो बेटा मज़ा लीजिएगा क्या कहना था उसका। पहला साइंटिस्ट जिसको आप याद कर लें, ब्रूस लिंडसे। नाम थोड़े से अटपटे हैं बेटा, लेकिन आपको सिर्फ इनका याद रखना है क्या कहता है। ब्रूस लिंडसे कहता है व्हाट इज द साइंस, तो कहता है कि साइंस इज, क्या है साइंस? तो science is a method of, science is a method of क्या बेटा, डिस्क्राइबिंग, क्या डिस्क्राइब करना, human experience, describing comma creating, और बेटा इसके साथ साथ and understanding, understanding of human experience. बेटा कितनी अच्छी बात बोली है, मजा आ जाएगा जब इसका मीनिंग निकालेंगे ना अभी, तो आपको बहुत मजा आएगा। देखो ब्रूस लिंडे यही तो बात बोल रहा है अल्बर्ट आइंस्टीन की। क्या कह रहा है वो कि साइंस क्या है, science is a method of describing, किसी चीज को बताना, क्रिएटिंग मतलब क्रिएट करना, सोच समझ कर तैयार करना, एंड अंडरस्टैंडिंग समझना बेटा किसको, ह्यूमन एक्सपीरियंस को। तो बेटा ह्यूमन एक्सपीरियंस को सोच समझ कर हम जनरेट करना और उसके बारे में एक्सप्लेन करना, ये मेथड है जिसको हम क्या बोलते हैं, science. Which according to which scientist, तो the name of scientist is Bruce Linde. तो ब्रूस लिंडे की ये बात ध्यान रखेंगे बेटा, what is the science? Science is the method of describing, creating and the understanding of the human experience.
अल्बर्ट आइंस्टीन की बातों को ही तोड़ मोड़ के किसने पेश कर दिया बेटा? तो नाम किसका आ रहा है? ब्रूस लिंडमैन। ठीक है, ऐसे ही बेटा <clears throat> note करना चाहें कर लीजिए, जल्दी से करें, फिर आगे कंटिन्यू करते हैं बेटा। शाबाश, कर लीजिए। हो गया बेटा। इसी बात को यहीं से कंटिन्यू करते हैं बेटा। <clears throat> दो साइंटिस्टों की तो बात पता लगी गई, और देख लीजिए दो तीनों की, बहुत हैं बेटा ऐसे जो साइंस के बारे में अपना अपना एरिया बताते हैं। ब्रूस लैंड के बाद बेटा जैसे और दूसरा साइंटिस्ट ले लेते हैं हम, और ऐसे ही नाम आता है बेटा नील्स बोर। नील्स बोर का नाम तो आपने सुना होगा बेटा, एटॉमिक मॉडल देने वाला साइंटिस्ट था ये। एटॉमिक मॉडल को चार लोगों ने अपने तरीके से एक्सप्लेन किया था। First one is sir J J Thomson, second is Rutherford, उसके बाद बेटा नील्स बोर, और एक और था जॉन डाल्टन। तो सबसे पहले जॉन डाल्टन, उसके बाद बेटा सर जे जे थॉम्सन, फिर रदरफोर्ड, उसके बाद बेटा नील्स बोर। नील्स बोर क्या कहता है, what is the science? वो कहता है सिंपल सा, साइंस ऑलवेज इंक्रीज या एक्सटेंड कर लें, extend the range of, extend the range of experience and reduce it to order. कितनी अच्छी सी लाइन बोली, सिंपल सी। नील्स बोर कहता है what is the science, तो कहता है साइंस वो है जो हमारे एक्सपीरियंस यानी कि हमारे अनुभव का एरिया क्या कर सकता है, एक्सटेंड मतलब बढ़ा सकता है बेटा। और जैसे जैसे आपका एक्सपीरियंस बढ़ेगा तो उसमें जो भी प्रॉब्लम आई, जो भी कमी रह गई, उसको बेटा क्या कर देगा, रिड्यूस। तो धीरे धीरे जब आपकी एरर रिड्यूस होने लगेंगी तो बेटा आपकी जो ऑब्जर्वेशन या कैलकुलेशन होंगी वो करेक्ट आने लगेगी, और करेक्ट आने लगेगी तो बेटा वो क्या होगी, साइंस। साइंस हमारे सोचने समझने का या हमारे काम करने के तरीके को क्या कर सकता है, एक्सटेंड कर सकता है, जिससे हमारी कमियों को क्या कर सकता है बेटा, रिड्यूस कर सकता है, according to which scientist, Niels Bohr. ऐसे ही बेटा अगर आपसे कहा जाए और कोई बता दीजिए तो ऐसे ही नाम देख लीजिए बेटा। थर्ड नाम है जैसे आप कहते हैं सर होल्टन, क्या नाम है बेटा, होल्टन। वो कहता है what is the science, तो उसका आंसर था साइंस is अनफिनिश्ड क्वेश्चन, कभी भी खत्म ना होने वाला एक क्वेश्चन है, अनफिनिश्ड क्वेश्चन in world view, world view. वो कहता है बेटा इस संसार में जो कुछ भी घट रहा है वो सीमित तो नहीं है ना बेटा। ऐसा नहीं है कि आज जो चीज़ें हो चुकी हैं वो कल को नहीं होंगी या थोड़ी देर बाद नहीं होंगी या पहले कभी ना हुई हो। पहले भी वो चीज़ें हुई हैं, वो चीज़ें बार-बार रिपीट हो रही हैं बेटा, और जब तक रिपीट होती रहेगी तब तक कोई चीज़ें फिनिश नहीं होगी। तो according to him, according to him science is, science is the unfinished question. हम कभी ऐसा मान के नहीं चल सकते कि ये आपका आखिरी क्वेश्चन होगा जो किसी आदमी ने आंसर दिया। जब जब ह्यूमन अपना कोई भी एक्सपीरियंस या कोई भी एक्टिविटी परफॉर्म करेगा तो बेटा बहुत सारे क्वेश्चन राइज होंगे, बहुत सारे क्वेश्चनों के बहुत सारे ही आंसर होंगे, कुछ बिल्कुल एग्जैक्ट होंगे, कुछ बेटा घुमा फिरा के होंगे। इसलिए उसने कहा कि साइंस क्या है बेटा, एक अनफिनिश्ड क्वेश्चन है इन वर्ल्ड व्यू। मतलब वर्ल्ड व्यू का मतलब है इस संसार में जितनी भी इवेंट परफॉर्म हो रही है ना, उसके अकॉर्डिंग साइंस क्या है अपने आप में, तो सिंपल से अनफिनिश्ड क्वेश्चन। बेटा ये बहुत सारे साइंटिस्ट हैं जिन्होंने अपनी इस तरह से जो है <clears throat> activity या परफॉर्मेंस दी, डेफिनेशन दी, अपने अकॉर्डिंग उसको डिफाइन किया। तो I hope आप समझ गए होंगे बेटा। साइंस पढ़ी हमने, साइंस की दो टाइप पढ़ी, फिजिकल और आपकी बेटा बायोलॉजिकल। उसमें अलग-अलग साइंटिस्टों ने किस तरह से साइंस को डिफाइन किया, ये चीज़ें हम पढ़ चुके हैं। अब बेटा हम थोड़ा सा बढ़ते हैं फिजिक्स की तरफ। क्यों? क्योंकि फिजिक्स जो है वो किस तरह की थी? आप कहेंगे सर फिजिक्स जो थी बेटा वो आपकी थी सिंपल <clears throat> फिजिकल साइंस, जो हमेशा नॉन लिविंग थिंग्स के बारे में बताता है। अब आपने टेंथ में फिजिक्स पढ़ी, आपने नाइन्थ में पढ़ी बेटा, जितने भी हमने एग्जाम्पल दिए, let the consider an object, let an particle, हमने जो कुछ भी सोचा वो बेटा नॉन लिविंग समझ के ही सोचा। तो नॉन लिविंग समझ के सोचा तो उसमें क्या आया था, फिजिक्स ने उसका सारे कॉन्सेप्ट दिए, ठीक है। तो अब देखिए क्या है बेटा फिजिक्स। <clears throat> जैसे साइंस को डिफाइन किया ऐसे फिजिक्स को कर देते हैं बेटा। <clears throat> मैंने कहा बहुत सारी लैंग्वेज थी, ऐसे ही एक लैंग्वेज थी ग्रीक, और ग्रीक में एक वर्ड होता था बेटा जिसका नाम था फ्यूसिस। ध्यान से देखिएगा, एक वर्ड है बेटा फ्यूसिस, ग्रीक वर्ड। तो ये फिजिक्स वहाँ से आया है, कहाँ से? फ्यूसिस से। और जैसे आपका साइंटिया का मीनिंग था टू नो, ऐसे बेटा फ्यूसिस का मीनिंग होता है जिसका नाम है the nature.
मतलब प्रकृति। हम अपने आसपास जो देखते हैं बेटा वो नेचर है, प्रकृति है। वो मीनिंग कहाँ से निकला? फ्यूसिस से। फ्यूसिस अपने आप में क्या था? ग्रीक वर्ड था, और इस फ्यूसिस से ही क्या निकला है? फिजिक्स। ऐसे ही बेटा <clears throat> संस्कृत में एक वर्ड था, और संस्कृत जब एक वर्ड था बेटा, संस्कृत लैंग्वेज में एक वर्ड जिसका नाम था भौतिकी। नाम सुना होगा अक्सर साइंस में हम क्या बोलते हैं साइंस को ना, या फिजिक्स को हिंदी में, राजस्थान में अगर कोई बच्चा हिंदी में साइंस, साइंस पढ़ता है, फिजिक्स पढ़ता है, तो उसकी लिखा होगा भौतिक विज्ञान। तो बेटा वो जो भौतिक वर्ड था वो कहाँ से आया? संस्कृत लैंग्वेज से। तो भौतिकी, तो बेटा भौतिकी का मतलब भी क्या होता था? आप कहेंगे sir the natural world, the natural world. ध्यान से देखिएगा, ग्रीक वर्ड फ्यूसिस जिसका मीनिंग है बेटा the nature, Sanskrit word है भौतिकी जिसका मीनिंग है बेटा नेचुरल वर्ल्ड। तो फिजिक्स क्या है? The branch of science which deals study about the nature and the natural phenomena या नेचुरल वर्ल्ड। तो क्या है फिजिक्स? आप कहेंगे sir simple, it gives study about किसके बारे में बेटा? सिंपल सा है sir, nature and natural phenomena and natural world. आप कुछ भी बोल सकते हैं। तो बेटा नेचुरल वर्ल्ड के अंदर जो भी फिनोमिना होगी उस फिनोमिना के बारे में जो हमें बताएगा वो क्या होगा? <laughs> फिजिक्स होगा। आज पता लगा कि ग्रीक वर्ड क्या था? फ्यूसिस, और उस फ्यूसिस का मीनिंग क्या होता था बेटा? The nature. Sanskrit word है बेटा भौतिकी और उसका मतलब है the natural world. तो इस नेचुरल वर्ल्ड में जो भी फिनोमिना होगी उसके बारे में जो हमें बताएगा उसको हम क्या बोलेंगे? Physics. Physics is the branch of physical science which describe about non living things. तो बेटा प्लस वन में हम क्या पढ़ते हैं? फिजिक्स। ये अपनी वो चीज़ है जो हमें एक स्क्रीनशॉट लेना चाहें ले सकते हैं बेटा। <clears throat> आगे चलते हैं, बहुत अच्छी अच्छी बातें मिलेंगी बेटा, पढ़ने को मन करेगा, लेकिन आप कोरोना को देखते हुए अपना मन छोटा ना करें, है ना। आपको बेहतर से बेहतर क्लास हम प्रोवाइड करेंगे बेटा, आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लेन करने की कोशिश करेंगे, यहाँ पर लिखने की भी कोशिश करेंगे। इन वीडियो को आप हमेशा क्या करें बेटा, <clears throat> देखें। आगे बढ़ते हैं। अब एक बात देखिए बेटा, जब हम फिजिक्स को स्टडी करते हैं तो बेटा हमने दो क्राइटेरिया जो है डिसाइड किए। एक तो था बेटा जिसका नाम था कि हम किसी चीज़ को बेसिक कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ही डिफाइन करते हैं।
ठीक है बेटा, बेसिक कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ही हम क्या कर दे, उसको डिफाइन कर दे। एक तरीका था बेटा कि हम उस पूरे सिस्टम के बारे में एक एक चीज़ को जब हम पढ़ें तब जाके हम उसका फाइनल रिजल्ट या ऑब्जर्वेशन कैलकुलेट करें। I hope आप समझ रहे होंगे। तो बेटा फिजिक्स को स्टडी करने का क्या है, सिंपल सा तरीका है कि हमने दो क्राइटेरिया जो है डिसाइड की, एक तो on the basis of normal principle और एक है बेटा on the basis of complex या बिगर हम किसी चीज़ को स्टडी करके उसकी परफॉर्मेंस दें। तो जैसे हम, अ, पढ़ते हैं कि न्यूटन ने क्या किया, सीधा सा जवाब था कि न्यूटन ने, अ, जैसे वो सेब गिरते हुए देखा तो ग्रेविटेशनल फोर्स के बारे में पता लगा लिया। ऐसे बेटा <clears throat> आपने टेंथ क्लास में मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट पढ़ा, उसमें देखते थे कि मैग्नेट को जैसे ही हम उसके पास ले जाते थे तो कोयल के अंदर क्या है, करंट फ्लो होने लगता था, है ना। तो ये मैक्सवेल था, माइकल फैराडे था और एस्टेट था, है ना, इनके एक्सपेरिमेंट। ऐसे बेटा अगर आप कहें सिंपल <clears throat> कि जितनी भी थी ये बेसिक कॉन्सेप्ट के हिसाब से हमने क्या किया, उन चीज़ों को स्टडी किया। ऐसे ही बेटा जब हम बात करते हैं हीट की, तो हीट के अंदर देखते हैं बेटा, अ, कि कहीं बॉइलिंग पॉइंट आता है, कहीं मो-, मेल्टिंग पॉइंट आता है, कहीं पर हीट आपकी ट्रांसफ़र होती है, उसके मोड होते हैं। या हम ये कह दें बेटा, अ, कि जैसे हीट जब वो तो हीट इंजन की कैपेसिटी क्या थी, उसकी इफिशियंसी क्या थी, तो ये सारी क्या है डिटेल्ड में हम समरी ले रहे हैं। तो जब डिटेल्ड में किसी ऑब्जेक्ट के बारे में जानते हैं तो भी हम फिजिक्स के बारे में स्टडी कर सकते हैं, और बेटा बेसिक कॉन्सेप्ट या लॉ के ऊपर भी हम सिंपली चीज़ों को डिफाइन कर सकते हैं। तो बेटा दो वर्ड थे जिसका नाम था, पहले आप इसको नोट कर ले फिर इसको रब करते हैं हम। I hope बेटा हो गया होगा। <clears throat> हो गया, चले। तो बेटा अभी हम बात कर रहे थे कि फिजिक्स क्या है। देखिए <clears throat> simple सा है कि सर अभी हमने कहा कि फिजिक्स को दो तरह से स्टडी करना। एक होता है बेटा, पहला मेथड था जिसमें हम बोल रहे थे यूनिफिकेशन। यूनिफिकेशन का मतलब क्या है बेटा, आप कहेंगे sir study on the basis of, on the basis of किस पर बेटा, कॉन्सेप्ट एंड लॉ।
बे, बेटा बेसिक कॉन्सेप्ट और लॉ के ऊपर चीज़ों को डिफाइन करना या स्टडी करना यूनिफिकेशन। और एक वर्ड होता है बेटा जिसका नाम है रिडक्शनिज्म, और इसका मतलब क्या था भाई? Study on the basis of detailed summary. बेटा किसी सिस्टम के बारे में कंप्लीट डिटेल्ड छोटी से छोटी बात है ना, उसकी हर एक चीज़ को पढ़ना, वो तो क्या होता है? रिडक्शनलिज्म। और बेटा सिंपल एक बेसिक कॉन्सेप्ट हमने दिया, उसके बारे में के हिसाब से चीज़ों को डिफाइन किया, जैसे न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन। तो बेटा न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, तो बेटा ये किसके बेस पर है? आप सिंपल सा कहेंगे सर ये क्या है? यूनिफिकेशन। सिंपल कॉन्सेप्ट है कि सर ये जो इनका मास होता है वो उसके ऊपर लगने वाले फोर्स ऑफ अट्रैक्शन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है, उनके बीच के जो डिस्टेंस है उसके स्क्वायर के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है। ये ऐसे बेटा अभी हमने कहा क्या <clears throat> मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट है बेटा, तो मैग्नेटिक इफेक्ट ऑफ करंट में हमने चीज़ों को क्या जाना कि जैसे जैसे हम क्या करेंगे बेटा, मैग्नेट से भी करंट मैग्नेटिक इफेक्ट के जनरेट से करंट प्रोड्यूस कर सकते हैं। एक मैग्नेट को कोयल के पास लाए तो उसमें करंट फ्लो होने लगा था। ओरस्टेड था, माइकल फैराडे था, माइकल फैराडे ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन के बारे में बताया। तो बेटा ये जो बेसिक कॉन्सेप्ट थे ये सिंपल क्या थे, बेसिक कॉन्सेप्ट या लॉ के हिसाब से डिफाइन था। तो यूनिफिकेशन, रिडक्शनलिज्म का मतलब क्या होता है बेटा, आप सिंपल कहेंगे कि सर इसका जो मीनिंग है वो यही है क्या कि <clears throat> स्टडी अबाउट बिगर और कॉम्प्लेक्स पार्ट और होल सिस्टम। बेटा पूरे सिस्टम के बारे में जान लेना बारीकी से। तो लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है, ऑप्टिक्स के बारे में, तो ये सारा क्या है बेटा, रिडक्शनलिज्म। तो बेटा आज हम इस वीडियो को यहीं रोकेंगे। क्यों? क्योंकि फिजिक्स में ये चीज़ें कल एक बार फिर से हम थोड़ा सा एक्सप्लेन करेंगे। ये चीज़ें आपको पता हो बेटा, ये बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट है। आज की जो वीडियो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप मुझे बताएंगे कमेंट करके कि आपको ये कैसा लगा बेटा। अगर आपको अच्छे से समझ में आया हो, चीज़ों को हमने बताया हो आपको डिटेल में, तो बेटा आप ज़रूर जो है इस चीज़ का हमें बताएँ और चैनल को सब्सक्राइब करें बेटा, लाइक करें, अपने दोस्तों के पास सेंड करें ताकि आप ज़्यादा से ज़्यादा मुझे बेटा सहयोग कर सके। तो आई होप आप समझ गए होंगे बेटा, आज आपका फर्स्ट लेक्चर था, मैंने अच्छे से बताया, फिर भी मैं कोशिश करूँगा कि नेक्स्ट टाइम आपको बेटा और अच्छे से एक्सप्लेन कराया जाए। तब तक के लिए बेटा कोरोना से बच के thank you, have a nice day, okay bye बेटा।